छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। तो यहाँ पर हमें एक लाल रंग का छायांकित भाग दिया गया है जिसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ये जो भाग है ये दरअसल इस वर्ग के अंदर है जिसकी भुजा मैं यहाँ देख सकता हूँ जो है 10। तो ये यहाँ मैं दर्शा देता हूँ कि ये जो यहाँ भुजा है हमारे वर्ग की, अगर उसे हम नाम दे देते हैं S, तो वो बराबर है 10 के। पर ये पूरा का पूरा वर्ग का भाग नहीं है, उनमें से ये हम देख सकते हैं ये जो त्रिज्या खंड है यहाँ पर ये निकाले गए हैं। तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ ये जो त्रिज्या खंड है इसकी त्रिज्या है 3 और ये भी त्रिज्या खंड हम इसके जैसा ही मानेंगे जिसकी त्रिज्या होगी 3। तो ऐसे कुल हैं 1 2 3 4 त्रिज्या खंड। और हम एक बात जानते हैं कि जो हमारा वर्ग होता है उसके जो कोणों का जो मान होता है वो तो 90 डिग्री होता है, यानी कि ये जो त्रिज्या खंड है यहाँ पर ये दरअसल एक वर्ग का एक चौथाई है। तो यहाँ पर कुल कितने त्रिज्या खंड हैं वो हैं 1 2 3 और 4, और ये चारों त्रिज्या खंड मिलके एक पूरा का पूरा वृत्त बना लेंगे। तो इस लाल छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालने के लिए मुझे वर्ग के क्षेत्रफल में से वृत्त का क्षेत्रफल घटाना होगा। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ ये जो लाल रंग है इस भाग का जो क्षेत्रफल होगा, अगर उसे हम नाम दे देते हैं ए, तो वो बराबर होगा इस वर्ग के क्षेत्रफल के, जिसमें से हमें घटाना होगा वृत्त का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल तो हम जानते हैं वो होता है भुजा का वर्ग। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एस का वर्ग ऋण, यहाँ हमें चाहिए वृत्त का क्षेत्रफल जो होता है पाई गुणा त्रिज्या, यानी कि जो है यहाँ पे आर, त्रिज्या का वर्ग। तो हम यहाँ जानते हैं कि जो भुजा है वो हमें दी गई है 10 हमारे वर्ग की, तो उसका हो जाएगा वर्ग ऋण पाई गुणा आर यानी कि त्रिज्या का वर्ग जो हमें दी गई है 3, तो ये हो जाएगा 3 का वर्ग। तो यहाँ पर हमें जो छायांकित भाग है उसका क्षेत्रफल मिल रहा है 100 ऋण 9 पाई।